नमशकार जी मेरा नाम है वीनू बताने जारी हूँ अगर ये है आपकी राशी तो आने वाले दो दिन आपके लिए बहुत लाबकारी हैं जानिये कैसे अगर आप जोतिश शास्त और राशियों पर विश्वास रखते हैं तो आज हम जिस राशी के बारे में आपको बताने जा रहे हैं वो आपके लिए हो सकती है दरसल आने वाले दो दिन कुछ राशियों के लिए अतन्त लाबकारी होने वाले हैं जोतिश शास्त के मुताबिक कुछ जतन कराप उसका लाब उठा सकते हैं आज हम आपको उस एक राशी के बारे में बताएंगे जो सबसे ज़्यादा लाबकारी साबित हो सकती है करक राशी वाले जातकों के लिए आने वाले दो दिन बहुत ही लाबकारी है बैवसाई में मिलेगी सफलता करक राशी वाले जात्कों के लिए आने वाले दिन बैवसाई के छेत्र में उन्नती लेकर आएंगे ऐसा हम नहीं जोतिश शास बता रहा है जोतिशों के नुसार बैवसाई के छेत्र में सपल होने की इच्छा से आपको सकारात्मक परड़ा मिलेंगे अपनी उर्जा का इस तर उंचा रखें वो अपनी कंपनी की हर तरह से मदद करते रहें इससे आपको सफलता जरूर मिलेगी अगर आप पैसे के प्रवंधन से सम्मद रखते हैं तो आपको सफलता जरूर मिलेगी क्योंकि आप अपने काम में कोई गलती नहीं करेंगे प्रचार धंदा बढ़ाने का सबसे बढ़िया तरीका है इसके जरीए लोगों तक आपके बैपार के जानकारी पहुचेगी अपना प्रचार प्रसार करने का यहां बढ़िया दिन है मौका ना गवाएं मौबबत की दुनिया में आपके खाते में पुन्न मिनन का योग है आज आप अपने पुराने प्यार से मिल सकते हैं लेकिन आने वाला व्यक्ति आपको हरत में भी डाल सकता है मौके का लाब उठाएं गुस्ते पर रखना होगा कावो बलही इन दो दिनों में परस्ततियां आपके अनुकूल है फिर भी आपको इन दिनों में सहियं बरतने के आपशकता है आपको कोई चाहें कितना भी उकसा है घर की शान्ती भंग ना होने दे कभी-कभी अपने गुस्ते को पी जाने में ही बलाई होती है आप अपने गुस्ते को पूरी तरह से काबू में रखें गुस्ते पर काबू नहीं रखा तो अपनों के बीच दूरियां आ सकती है जगडे से आपको कोई लाब नहीं होगा बनकि आपकी परशानी और बढ़ सकती जाएंगी धन्यवाद मेरे चनल को सब्सक्राइब जगूर करें